दोस्तों, ये है OnePlus 12 जो कि इंडिया में लॉन्च हो चुका है। ये जो smartphone है इसे मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और इसका जो Performance है इससे मैं काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन है एकदम यूनिक लेवल का है, प्रीमियम लेवल का है। हाथों में पकड़ते ही आपको वो जो प्रीमियम फील है वो आप इमीडिएटली महसूस कर पाएंगे। इसमें Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 processor use किया गया है, पावरफुल हार्डवेयर के साथ में आता है और क्योंकि ये एक प्रीमियम लेवल का smartphone है इसका जो प्राइसिंग है ये भी हायर साइड में है, प्रीमियम लेवल का है। इसका जो प्राइसिंग है ये शुरू होता है sixty four thousand nine hundred and ninety nine rupees से। वैसे इसकी जो कैमरा क्वालिटी है इससे मैं काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ और सुनने में आया था कि कुछ लोग कैमरा से इतने इम्प्रेस नहीं है, लेकिन वैसा इशू मैंने इसके कैमरे के साथ में फेस नहीं किया है। चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। ये है OnePlus 12 का box pack, thank you information यहाँ पर है। ये है कुछ booklet, stickers, red cable club card, SIM tray, eject pin, ये बढ़िया सा सिलिकॉन केस, ये है handset, flowy emerald colour variant cable और 100 वाट का चार्जर बॉक्स में। डिज़ाइन की अगर बात करें तो डेफिनेटली एकदम यूनिक टाइप का डिज़ाइन है जैसा कि आप देख सकते हैं, और पीछे जो टेक्सचर दिया हुआ है एकदम अमेजिंग है, इंस्पायर्ड बाय नेचर। प्लस ऐसा लगता है जैसा कि ये मार्बल टाइप का है, मार्बल जैसा फिनिशिंग दिया हुआ है। बहुत ही आई कैची डिज़ाइन है। लेकिन जब मैंने इस हैंडसेट को पहली बार अनबॉक्स किया और इसे हाथों में पकड़ा, डिज़ाइन नेचुरली काफ़ी इंप्रेसिव है। जो कैमरे का मॉड्यूल है ये भी काफ़ी यूनिक है, एकदम प्रीमियम लेवल का है। लेकिन ये जो हैंडसेट है ये भारी है, हैवी है, और ये जो चीज़ है मैंने इमीडिएटली महसूस किया जैसे ही मैंने इस हैंडसेट को हाथों में पकड़ा। वैसे इसका वज़न है 220 ग्राम्स। इससे ही आप समझ गए होंगे कि ये जो हैंडसेट है काफ़ी हैवी है। डे टू डे एक्टिविटीज़ में जब आप इस हैंडसेट को यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा बल्की टाइप का फील भी मिलता है। ये 5G सपोर्ट के साथ में आता है और इसमें आप दो नैनो सिम यूज़ कर सकते हैं। माइक्रो एसडी कार्ड का ऑप्शन इसमें नहीं दिया हुआ है। यह है पावर बटन, वॉल्यूम रॉकर्स, ऊपर आईआर ब्लास्टर भी दिया हुआ है, माइक्रोफोन है, सेकेंडरी स्पीकर्स है, इसमें डुअल स्पीकर्स हैं, और नीचे टाइप सी पोर्ट, एक और स्पीकर, प्राइमरी माइक्रोफोन, ये है सिम ट्रे, और लेफ्ट हैंड साइड पर ये ट्रेडिशनल बटन दिया हुआ है, स्लाइडर बटन, जिससे आप रिंग मोड, वाइब्रेट या फिर जो साइलेंट मोड है उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। ये बहुत ही काम की चीज़ है। इसे मैं ऑन करता हूँ और देखिए किस प्रकार का एनिमेशन आपको देखने को मिलता है। बहुत ही स्मूथ फ्लूइड एनिमेशन है। ये 6.82 इंचेस का डिस्प्ले है, Q H D plus resolution के साथ में आता है। 1 हर्ट्ज से लेकर 120 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट है। प्रो एक्स डी आर डिस्प्ले है विथ एल टी पी ओ। ये 100% पी थ्री डिस्प्ले है, 10 बिट कलर डेप्थ सपोर्ट के साथ में आता है और इस पर Corning Gorilla Glass Victus 2 protection दिया हुआ है। जो डिस्प्ले की क्वालिटी एकदम इम्प्रेसिव लेवल की है। और बेस्ट चीज़ ये है कि ये डुअल स्पीकर के साथ में आता है। अगर आप ज़्यादा वीडियोस देखते हैं तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। देखिए, जब आप एक प्रीमियम लेवल के Smartphones खरीदते हैं तो जो डिस्प्ले का सेटिंग होता है उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पे देखिए, और कभी-कभार ऐसा होता है कि जो लोग हैं वो गलती से कुछ ऐसे सेटिंग्स को इनेबल करते हैं जो कि जो स्क्रीन है उसकी जो क्वालिटी है उसे चेंज करता है, जैसे कि ये वाला जो ऑप्शन मैंने सेलेक्ट किया है, और फिर लोग कंप्लेन करते हैं। तो बेहतर होगा कि आप जितने भी फीचर्स अवेलेबल है उसे सही तरीके से समझें, और अगर आपको वो पसंद आता है, जैसे कि नेचुरल टोन का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आपको वो डिस्प्ले सेटिंग पसंद आता है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें ऑक्सीजन ओ एस फोर्टीन रन हो रहा है, ये एंड्रॉयड 14 पर बेस्ड है। 512 जी बी स्टोरेज है इसमें और सिक्सटीन जी बी रैम है। रैम एक्सपेंशन यूज़ करके मैं जो रैम है इसे ट्वेल्व जी बी तक और एक्सटेंड कर सकता हूँ। वैसे जो डिफ़ॉल्ट है वो ठीक है, वैसे भी इसमें काफ़ी ज़्यादा रैम दिया हुआ है सिक्सटीन जी बी। और जो कैमरे का स्पेक्स है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है 50, 48 और 64, प्लस जो फ्रंट कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है। कैमरे का जो डिज़ाइन है बैक साइड पर ये काफ़ी यूनिक टाइप का है, एकदम प्रीमियम लेवल का फील देता है। और ये fourth gen Hasselblad camera system use कर रहा है। Sony L Y T eight zero eight main sensor use किया गया है और 64 मेगापिक्सल का three X periscopic telescope camera भी इसमें दिया हुआ है। वाइड एंगल कैमरा भी है इसमें। ये है कैमरे का इंटरफेस, वाइड एंगल का ऑप्शन मिलता है आपको और ये मैक्सिमम 120x तक जूम इन कर सकता है। इसमें एक्शन मोड दिया हुआ है और पोर्ट्रेट मोड में जो बैकग्राउंड है ये ब्लर होता है। आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, वन, टू और थ्री एक्स। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे फिल्टर के ऑप्शंस अवेलेबल है, उन्हें भी आप ट्राई कर सकते हैं। वीडियो में आप मैक्सिमम 8K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं एट 24 एफ पी एस में, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बट नॉर्मली मैं मैक्सिमम 4K eight 60 F P S में शूट करता हूँ। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि टेन एटी पी में वीडियो शूट करते हैं। प्रो मोड दिया हुआ है मैनुअल फोटोग्राफी के लिए और मोड में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। एक्सपैंड बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, ये इस प्रकार के सिनेमैटिक स्टाइल शूट कर सकता है। दो ऑप्शंस मिलते हैं, 17 मिलीमीटर और 25 मिलीमीटर। इनके अलावा फिल्म मोड भी दिया हुआ है जो कि अगेन जो एस्पेक्ट रेशियो है उसे चेंज करता है। फिल्म शूटिंग के लिए ये काफ़ी अच्छा है एक्चुअली। ये कुछ सैम्पल्स है जो कि मैंने इस smartphone के साथ में शूट किया हुआ है। वैसे जो कैमरा क्वालिटी है इससे मैं बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ। ज़्यादा करके कंडीशंस में मुझे इसने काफ़ी बढ़िया शॉट्स शूट करके दिया हुआ है। और कुछ लोगों ने कंप्लेन किया है कि जो कलर्स है वो चेंज कर रहा है, बहुत ही अजीब टाइप के फ़ोटोज़ ये शूट कर रहा है। वैसा इशू मैंने मेरे smartphone पर फेस नहीं किया है। ये देखिए कुछ सैम्पल इमेजेस। ये शॉट्स आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। वैसे मुझे ये जो शॉट्स है बहुत ही पसंद आया। और ये जो हैंडसेट है इसे मैं वन प्लस का जो इवेंट है वहाँ पर भी लेके गया था और ये जो शॉट आप देख रहे हैं मैंने वहाँ पर ही शूट किया था। काफ़ी अमेजिंग कैमरा है और क्लैरिटी सुपर्ब लेवल की है, कलर्स रिप्रोड्यूस करता है, ये भी अमेजिंग लेवल का है। वैसे ये हेसलब्लैड कैमरा है तो नेचुरली जो कलर साइंस है काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए कुछ और पोर्ट्रेट शॉट्स हैं, selfie shots amazing, background blurring portrait shots में काफ़ी बढ़िया है और आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिलते हैं। तो ये देखिए जो तीन ऑप्शंस अवेलेबल है उनका जो डिस्टेंस है यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। और वही सेम तीन ऑप्शंस को यूज़ करके मैंने जो सब्जेक्ट है उसे सेम फ्रेम किया हुआ है ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि जो बैकग्राउंड ब्लरिंग है वो कैसा है इन तीनों ऑप्शंस के साथ में। नाइट शॉट्स भी काफ़ी बढ़िया शूट करता है। नाइट मोड में भी आपको जूम का ऑप्शन मिलता है। ये देखिए मैक्सिमम जूम में मैंने शूट किया हुआ है नाइट मोड में। इनफैक्ट इससे ज़्यादा भी जूम कर सकता है, लेकिन फिर वो जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी। तो this is the maximum zoom, अच्छा क्वालिटी। और ये है नॉर्मल और ये है वाइड एंगल और ये कुछ और पोर्ट्रेट। और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये मैंने इसी smartphone के साथ में शूट किया हुआ है। तो वीडियो अगर आप ज़्यादा शूट करते हैं उसके लिए भी ये जो smartphone है काफ़ी बढ़िया है। अमेजिंग क्लैरिटी के साथ में आप शूट कर पाएंगे। कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको ये जो smartphone है इसकी क्वालिटी कैसे लगी। देखिए ये प्रीमियम लेवल का smartphone है और जो Performance है वो भी आपको एकदम प्रीमियम लेवल की मिलने वाली है। इसमें Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 processor use किया गया है। 16 लाख के आसपास स्कोर है जो कि काफ़ी इंप्रेसिव है। इनफैक्ट इससे ज़्यादा का स्कोर भी आपको मिल सकता है। ये L P double D R five X RAM के साथ में आता है और U F S four point zero storage है। ये देखिए ये है इसका रीड राइट टेस्ट स्पीड। अब देखिए एट के वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए आपको हाई राइट स्पीड की ज़रूरत पड़ेगी जो कि ये जो smartphone है केपेबल है उसके लिए। मैं आपको ये वर्ल्ड वॉर टू गेम खेल के बताता हूँ। ये जस्ट फॉर फॉर्मेलिटी है। वैसे जो एंटूटू बेंचमार्क स्कोर है ये इतना बढ़िया है कि आप में से काफ़ी लोग समझ गए होंगे कि इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। ये देखिए जो गेम प्ले है ये बहुत ही स्मूथ है। डिस्प्ले की क्वालिटी अमेजिंग लेवल की है। ये डुअल स्पीकर्स के साथ में आता है। जो साउंड क्वालिटी है ये भी काफ़ी इम्प्रेसिव है। स्मूथनेस काफ़ी बढ़िया है। हैप्टिक फीडबैक भी इसका काफ़ी अच्छा है। अगर आप एक गेमिंग यूज़र है तो ये Snapdragon 8 Gen 3 काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा। और ज़्यादा करके जो प्रीमियम लेवल के Smartphones हैं वो इसी टाइप के हार्डवेयर के साथ में आ रहे हैं। ये प्रीमियम लेवल का smartphone है तो नेचुरली इसमें जो प्रीमियम लेवल के फीचर्स है जो कि आपको दूसरे प्रीमियम लेवल के Smartphones में मिलता है वो भी आपको मिलने वाला है। Dolby Atmos noise cancellation support, U S B three point two gen one, type C. इस पर आप जियो फाइव जी या फिर जो एयरटेल का फाइव जी नेटवर्क है उसे यूज़ कर पाएंगे। Dual band WiFi, WiFi six E support के साथ में आता है। ब्लूटूथ 5.4 टेक्नोलॉजी भी सपोर्ट करता है। Dolby Vision H D R ten, H D R ten plus, H L G, H D R vivid support के साथ में आता है। ये जो हैंडसेट है थोड़ा सा भारी इसलिए है क्योंकि इसमें ज़्यादा बैटरी दिया हुआ है, 5400 एम ए एच की। आमतौर पे जो प्रीमियम लेवल के Smartphones हैं आजकल ज़्यादा करके जो Smartphones हैं चाहे वो मिड प्रीमियम हो या फिर प्रीमियम लेवल के हो, इनफैक्ट इवन जो बजट Smartphones हैं ये मिनिमम 5000 एम ए एच की बैटरी दे रहे हैं और इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बैटरी है 5400 एम ए एच की। इसमें आपको आसानी से one to one and half days का बैटरी लाइफ मिल सकता है। और ऑफकोर्स ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में भी आता है, 100 watt fast charging support wire के ज़रिए और Wirelessly 50 watt fast charging support भी करता है। 50 वॉट एयरबुक। वैसे वन प्लस के जो डिवाइसेस है, एक बार आप इसे यूज़ करना शुरू करेंगे उसके बाद में आगे चल के जो दूसरे डिवाइसेस है दूसरे ब्रांड्स के, ज़्यादा करके चांसेस है कि आपको वो पसंद नहीं आने वाले हैं। वन प्लस के जो Smartphones है इनकी कुछ बात ही और है और ये वन प्लस के जो यूज़र्स है वो ही समझ पाएंगे। और ज़्यादा करके आपने देखा होगा कि वन प्लस के जो यूज़र्स है अगली बार भी वन प्लस के ही डिवाइस ख़रीदना चाहेंगे। तो अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं ये एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए ये काफ़ी बढ़िया है और इसे काफ़ी सालों तक सॉफ्टवेयर अपडेट्स भी मिलता रहेगा। प्रीमियम smartphone है, प्रीमियम फीचर्स के साथ में आता है, इंटरेस्टिंग लुक्स के साथ में, थोड़ा सा बल्कि है लेकिन ओवरऑल ये आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है। गेमिंग भी आप इस पर कर पाएंगे और ये जो हैंडसेट है ये ज़्यादा हीटअप भी नहीं होता है। अगेन डिपेंड करता है कि आपका यूसेज कैसा है और आप जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं वो कितना ऑप्टिमाइज्ड है। Oneplus 12 R भी लॉन्च हुआ है और उसका जो प्राइसिंग है काफ़ी बढ़िया है, फोर्टी थाउजेंड के आसपास। इसमें Snapdragon 8 Gen 3 processor use किया गया है, लेकिन जो ट्वेल्व आर है उसमें Snapdragon 8 Gen 2 processor use किया गया है। वो भी एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। OnePlus 12 R Review का इंतज़ार कीजिए। तब तक अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं या फिर OnePlus 12 R order करना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।